Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने एक कलर की ऊन में मैंने इस डिज़ाइन को बनाया है और आप जैसा दिख कि देख पा रही होंगी, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन नज़र आ रहा है। ये सामने से कुछ इस तरीके से है और बैक साइड से कुछ इस तरीके से है। उलझन बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इसे टोपी में अप्लाई कर सकती हैं और मोजे वगैरह भी बना सकती हैं। बहुत ही प्यारा सा नज़र आएगा ये। ग्रेप्स डिज़ाइन है, अंगूर के गुच्छे के हिसाब से ये डिज़ाइन बना हुआ है, बहुत ही प्यारा है। तो यहाँ पे मैंने दो बनाए हैं, एक छोटे और एक थोड़े से बड़े। तो आपको जो अच्छा लगता है, छोटे वाले अच्छे लगते हैं तो आप छोटे वाले बनाइए, और अगर बड़े वाले अच्छे लगते हैं तो आप बड़े वाले बनाइए। तो इसको मैं आज आपको बना करके बताऊँगी कि कैसे बनाएँगी आप, स्टार्टिंग से बना करके बताऊँगी। तो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। सो फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ फंदे ले रखे हैं और आपको करना यह है कि स्टार्टिंग में आप तीन फंदे उल्टे बीन लीजिए, एक, दो और तीन। स्टार्टिंग के शुरू वाले तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे, फिर उनको अपनी ओर लाएंगे और दो फंदे का गैप देंगे। तो दो फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे, फिर से उनको अपनी ओर लाएंगे, दो फंदा उल्टा बीनेंगे, उनको पीछे लेके जाएंगे, दो फंद, एक फंदा सीधा बीनेंगे, फिर वापस से दो फंदे उल्टे। तो इसी तरीके से आपको पूरी रो बीन लेना है, दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे। लास्ट में ध्यान रखिएगा कि तीन फंदे आपको उल्टे बीनने हैं। इसे आपको स्टिच करने में कोई भी डिजाइन बनाती हैं तो एक फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे तो स्टिच करने में बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो अब बैक साइड से हमें क्या करना है, जो फंदे उल्टे हैं उसे सीधे बीनेंगे और जो ये सीधे फंदे हैं उसे उल्टे बीनेंगे। देखिए इस तरीके से तीन फंदे सीधे उल्टे हैं तो इसे सीधे बीनेंगे, फिर एक फंदा सीधा है तो इसे उल्टा बीनेंगे। तो इस तरीके से हमें सेकंड रो बैक साइड से कंप्लीट कर लेना है। अब हम थर्ड रो में मैं आपको डिजाइन बनाने बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया। अब आपको यहाँ पे नजर आ रहे होंगे कि एक, दो, तीन, चार, चार फंदे जो है यहाँ पे सीधे सीधे वाले हैं, तो यहाँ पे चार डिजाइन बनेगा। तो चार डिजाइन बनाने के लिए क्या करना है, पहले हम इसमें बनाएंगे और इसमें नहीं बनाएंगे, फिर इसमें बनाएंगे और इसमें नहीं बनाएंगे, मतलब एक को गैप देंगे। देखिए तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे लेके जाएंगे। अब ये सीधा वाला फंदा जो है इसमें हमें सेवन फंदे बनाने हैं। आप लोगों को मालूम होगा कि एक फंदों में हमें सात फंदे कैसे बनाते हैं, नहीं तो इसको ध्यान से देखिए। इस तरीके से सीधे फंदे में ऐसे सिलाई को इन करेंगे, ऐसे एक फंदा निकालेंगे, फिर उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे। अभी इसे छोड़ेंगे नहीं, फिर इसमें ही हमें वापस से इसको इस तरीके से घुमाना है। देखिए तीन फंदे हो गए, फिर उनको अपनी ओर लाएंगे, फिर से घुमाना है इसे, पांच फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच। फिर से उनको अपनी ओर लाएंगे और इसको हमें वापस से घुमाएंगे। तो अब जो है हमारे पास सेवन फंदे आ गए हैं। देखिए फिर इसको अब हम ये सीधे वाला फंदा जो है इसको छोड़ देंगे। तो अब हमारे पास एक फंदों में सात फंदे हैं। फिर हमें क्या करना है, इसे इसको इसी टाइम पे रहने देंगे। फिर ये दो फंदे उल्टे हैं, इसे दो फंदे उल्टे बीन लेंगे, उनको पीछे करेंगे। इस वाले फंदों में हमें डिजाइन नहीं बनाना है, इसमें गैप देना है। फिर इस वाले फंदों में हमें डिजाइन बनाना है। तो देखिए सीधा फंदा वापस से आ गया। अब इसमें हमें सेवन फंदे बनाने हैं। वन वापस से उनको इधर लाएंगे, थ्री वापस से उनको इधर लाएंगे, फोर फाइव वापस से सिक्स एंड सेवन। देखिए बहुत आसान था ना, अब इसे छोड़ देना है। और फिर इस वाले फंदे को हमें वापस से दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, वापस से यहाँ पे तीन फंदे लास्ट के। तो अब देखिए क्या करना है इस डिजाइन का सेकंड रो, ये तो यहाँ तक बनेगा। अब इस वाले फंदे को जो हमने एक फंदों में सेवन फंदे बनाए हैं, ये भी उल्टा बनेगा, प्लस इसके दो दो फंदे उल्टे हैं इधर हैं और दो फंदे इधर उल्टे हैं। तो seven eight nine ten eleven, मतलब टोटल हमारे पास सीधे फंदे जो है इलेवन फंदे बनेंगे, ग्यारह फंदे सीधे बनेंगे। देखिए तीन फंदे हो गए, ये तो डिजाइन का है। अब हमें यहाँ से यहाँ तक ग्यारह फंदों को सीधा बीन लेना है। एक दो, अब ये जो सात फंदे हैं इसे, तो इसे आराम से पहले हमें इस तरीके से एक एक करके सात फंदों को सेपरेट करना है, अलग करना है सबको। देखिए सात फंदे बिन लिए। अब ये वाले दो फंदे को भी बिनेंगे, तो ये इस तरीके से सभी फंदे उल्टे बीन लेने हैं। अब वापस से क्या करना है, एक फंदा सीधा है तो इसे सीधा बीनेंगे और फिर यहाँ से यहाँ तक हमें एक दो, ये एक्स्ट्रा फंदे, तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ और ये नौ। देखिए फ्रेंड्स ये हो गया आपका टोटल नौ फंदा। तो इस तरीके से हो गया। यहाँ यहाँ पे हमने ये नहीं बनाया है, देखिए इस तरीके से ये गैप दिए हैं ना, इसी इस तरीके से ही यहाँ पे भी हमने गैप दिया है। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से ही रिपीट करते जाना है, इसमें और कोई चेंजेस नहीं करना है, इसमें कोई बदलाव नहीं लाना है। बस जो फंदे जैसे हैं ना बस उसी तरीके से आपको बीनना है। इस तरीके से देखिए यहाँ से यहाँ तक नौ फंदे हमें उल्टे बीन लेने हैं।
सिर्फ उल्टा सीधा जिसे आता है ना डिजाइन बनाना, वो भी आ, इस डिजाइन को बना सकता है, बहुत ही प्यारा नजर आएगा। देखिए फ्रेंड्स, उल्टे फंदे हम यहाँ से यहाँ तक लेकर के आके बीन रहे हैं, बीच में एक फंदा सीधा है, इसे सीधा बीनेंगे, फिर वापस हम यहाँ से यहाँ तक उल्टे फंदे बीनेंगे, उनको अपनी ओर लाएंगे और उल्टे फंदे बीनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे दो लाइन आपको नजर आ रहे होंगे उल्टे फंदे के, दो लाइन नजर आ रहे हैं। तो इसी तरीके से आपको अगर छोटा वाला बनाना है तो तीन लाइन ही बनाइए, और अगर बड़ा वाला बनाना है तो यहाँ पे पांच लाइन उल्टे फंदे बनाने हैं। फिर इसके बाद इसे घटाना कैसे है वो मैं आपको बता दूंगी। तो पहले हमें क्या करना है, इसे कंप्लीट करना है। तो दो सिलाई हमने बीना है उल्टा, अब जो है ये तीसरी सिलाई है बैक साइड से, इसे भी हमें सभी फंदे यहाँ से यहाँ तक सीधे बीन लेने हैं। देखिए एक इस तरीके से, इस तरीके से देखिए। तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ, आप भी इसे इसी तरीके से बीन लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब क्या करना है, यहाँ पे मैंने बीन लिया है, इतना डिस्टेंस बना लिया है कि one two three four five, five फंदे हमने ये लाइन जो है बनाए हैं। तो आप भी इस तरीके से गिन के बनाइएगा तो सारे जो है फ्लावर एक साइज के बनेंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पे आप गिन लीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लाइन हो गया कंप्लीट। तो अब मैं आपको इसे घटाना बता देती हूँ, घटाएंगे कैसे। जैसे एक फंदों में सात फंदे बनाए थे ना, अब घटाना है। तो घटाने के लिए क्या करना है, एक स्टार्टिंग में हमने कितने फंदे लिए थे, तीन, तो ये तीन फंदे को लेंगे, उनको पीछे करेंगे और ये देखिए इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, सात फंदों को हमने यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र कर लिया दूसरी सिलाई में। इधर के भी दो फंदों को हमें छोड़ना है तो हमने ये दो फंदे छोड़ दिए हैं। अब क्या करना है, ये ऊन हमारा इधर है, इसके ऊपर से इसे सिलाई को, सिलाई के ऊपर ऐसे रखेंगे। उसके बाद फिर हमें क्या करना है, ये एक करके एक एक करके इसके ऊपर से इस जो फंदे हैं ना इसके ऊपर से ऐसे ऐसे छोड़ देना है। देखिए ले जा करके, और इसे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जितने भी आपने इस फंदे लिए सेवन फंदे, उसको हमें बस इस तरीके से इसके ऊपर से लाके छोड़ना है। देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया। अब ये तीन फंदों को नहीं छोड़ना है, इसे रहने देना है। अब देखिए यहाँ पे एक साथ हो गया है सभी सातों फंदे। अब इसे हमें खींच लेना है। तो एक फंदों में हमने सात फंदे पहले बनाए थे ना यहाँ पे, अब सात फंदों में हमने एक फंदा बना लिया है। तो कोई फंदा घटा नहीं, कोई फंदा बढ़ा नहीं है। फिर उनको अपनी ओर लाएँगे और ये दो फंदे जो एक्स्ट्रा हमने रखा है उसको हमें ऐसे बीन लेना है। फिर उनको पीछे रखेंगे। तो देखिए ये जो चेरी शेप में डिजाइन है वो खुद ब खुद बन जाएगा। देख देख पा रही होंगी आप। अब ये सीधा फंदा ले लेंगे। अब फिर से हमें क्या करना है, दो फंदे को ही छोड़ना है। तो ये एक और ये दो, दो फंदा बीन लेंगे, उनको पीछे करेंगे और ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, सात फंदे लेंगे। अब इधर भी देखिए दो फंदे बच गए हैं। वो सिंपल सा उनको बस ऐसे रखना है और एक एक करके इसके ऊपर से लाके ऐसे छोड़ना है, है ना। बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर फिर भी कोई दिक्कत आता है तो आप मुझे ज़रूर पूछिएगा कि कैसे घटाना है, तो मैं आपको बता दूंगी कि कैसे घटाना है। देखिए और देखिए इस तरीके से आपको सभी फंदे जो है ना, सेवन फंदों को इस तरीके से लाना है। वापस से हमारे पास एक फंदा बच जाता है, वन फंदा बच जाता है। उनको अपनी ओर लाइए और फिर दो फंदे उल्टे बीनिए, उनको पीछे एक फंदा सीधा और फिर दो फंदे उल्टे। इस तरीके से देखिए हो गया आपका डिजाइन बन करके चेरी शेप में बहुत ही प्यारा सा देखिए कमाल सा डिजाइन बन करके तैयार हो गया है। आप इसको कितना भी साफ करिए, धुलिए और कुछ भी करिए, ये सिकुड़ने वाला नहीं है। अब हमें बैक साइड से क्या करना है, ये वाला फंदा जो एक फंदा बचा हुआ है ना, एक फंदा जो है इसको इसको सीधा बीन लेना है नेक्स्ट डिजाइन के लिए। देखिए इस तरीके से ये तो हमारा है ही सीधा वाला फंदा, इसे तो बीन ही लेंगे। फिर यहाँ पे अब वापस से दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, ये वाला फंदा जो है ना इसे उल्टा बीन लेना है। फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदा उल्टा। देखिए फ्रेंड्स ये बन गया डिजाइन। अब जो है नेक्स्ट डिजाइन आप इसमें बना लीजिएगा, इसी समय में बना लीजिएगा इसको। अब हमें जैसे ही घटा के वापस से हमारे आए राइट साइड में, तो फिर इसको हम मैं बता ही देती हूँ आपको, कोई कंफ्यूजन ना हो। देखिए ये सीधे वाले फंदे अब बनेंगे, ये आगे जा कर के इसमें डिजाइन बनेंगे। ये दो फंदे उल्टे। अब इन फंदों में एक फंदों में सात फंदे बनाना, ये हो गया। फिर उनको अपनी ओर लाएंगे, फिर से तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे हो गए, फिर इसको हम छोड़ना है, देखिए, इस तरीके से। तो पूरी रो ऐसे बनाना है और जब ज़्यादा बना लेंगे आप तो इस तरीके से आपको नज़र आएँगे। देखिए, मैंने आपको बना करके दिखा दिए हैं और ज़्यादा भी मैंने बना करके रख लिया है। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को डिज़ाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे, हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो भी स्वेटर बनाती हैं उसमें शेयर करें। So thanks for watching my video. Thank you.